हेलो फ्रेंड्स मैं बनाने वाली हूं मखाना पीनिट स्नैग इसके लिए मैंने श्प्राउटेड मुमफली का यूज किया है अब नौर्मल भी ले सकते हैं श्प्राउटेड थोड़ी है तो एक पैन गरम करते हैं इसमें आधा कप स्प्राउटेड मुमफली इसे हम ड्राइ वन टी स्पून देसी घी और दो कप मखाना अब हम इसे रोस्ट करेंगे दीरे दीरे इनको हम हाफ हाफ काट भी सकते हैं अगर मखाने का साइथ बड़ा है इनको अच्छे तरह से रोस्ट होने के बाद एड़ कर देते हैं जो रोस्टीड मुमफली रखी थी हाफ टी तैयार हो गया जाए के साथ खाईये और हेल्दी रहिए अब मखाना मुमफली नमकीन के कुछ हेल्दी आइटम्स डिसकस करते हैं मखाना मखाने में प्रोटीन बहुत ही जादा होता है जो कि हमारी बोल्स को स्रॉंग ताकतवर बनाने के लिए ज़रूरी होता है मखाना उन और सैचुरेटीड फैट्स कम होते हैं इस वज़े से शुगर या हाट प्रबलम अले लोगी से खा सकते हैं मखाने में एंटी एजिंग प्रोपरिटिस होती है 100 ग्राम मखाने में 9.7 ग्राम प्रोटीन और 14.5 ग्राम फाइबर होता है जो कि मसल स्टॉंग करने और सो ब्लड फॉको सही से मेंटेन करके हमारी किड़ी को हेल्दी रखता है मखाने लीवर्ड लीबर के टॉक्सिंस को बाहर निकालने में भी हेल्प करते हैं पिनित जितने भी फाइदे होते हैं स्प्राउट know के बाद उसके सभी फाइदे कई ना बढ़ जाते हैं और साधी- लिए बहुत अच्छा होता है इसमें प्रोटीन भी बहुत ज्यादा होता है सो ग्राम मुफली में 25 ग्राम प्रोटीन होता है प्रोटीन का सबसे सस्ता और खाने में टेस्टी सौर्स है मुफली में गुड़ फैर्स और फाइबर भी बहुत होते हैं पीनट हेल्दी हार्ट औ इस्किन के लिए भी बहुत बढ़िया है, इस्किन को स्मूथ और ग्लोइंग बनाती है, यह हमें पेट भरे रहने की भी फिलिंग देती है, देखा फ्रेज, मखाना मूमफली, टेस्टी स्नैक्स का मजा लीजिए, और साथ ही साथ हेल्दी रहिए, ओके फ्रेंड्स, युवे